हो जाएगा, कर जाएगा तो बन जाएगा, हो जाएगा, कर जाएगा तो बन जाएगा। गुड मॉर्निंग गाइस, मैं Anuj स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार exampur में। तो दोस्तों सुबह हो चुकी है, उठ जाइए, हो जाएगा, कर जाएगा तो बन जाएगा। ये हमारा आज, हम आज से इस हमेशा ये डायलॉग बोल दीजिए, मोटिवेशन कोट्स बोल दीजिए, इसको हमेशा लेकर आएंगे। ये आ, ये बहुत बेहतरीन निकाल कर लेकर आया हूं मैं। हो जाएगा मतलब हो जाएगा, कोई भी एग्जाम हो आप उसको कर ले जाएंगे। उसके बाद मैंने बोला था कर जाएगा, यानी कि आप, यानी कि आप ही करेंगे किसी भी चीज को और बन जाएगा। जब आप किसी भी एग्जाम को कर लेंगे, उसको क्रैक कर लेंगे, तो उसके बाद आप एक अच्छे ऑफिसर बन जाएंगे। तो ये जो तीन बात थी ना, हो जाएगा, कर जाएगा, बन जाएगा, ये सुबह उठकर शीशे के सामने मेरे साथ जरूर बोला करिए। तो ये एक अंदर से जोश लेकर आता है आपके कि हो जाएगा, कर जाएगा और तू बन जाएगा। तो चलिए आज अपनी क्लास को शुरू करते हैं। और उससे पहले जो हाँ जो हमारी स्क्रीन पर जो मोटिवेशन कोट्स लिखा हुआ है उसको पढ़ते हैं। क्या कि छोटे-छोटे रोज के सुधार आश्चर्यजनक परिणाम की तरफ ले जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, बात बिल्कुल सच है कि अगर आप बेबी स्टेप्स लेकर चलेंगे ना अपनी लाइफ में, यानी कि आप छोटे-छोटे स्टेप्स लेकर चलेंगे, तो वो बेबी स्टेप्स कब बड़ा एक बड़ी मंजिल हासिल कर लेंगे आपको कभी कुछ पता ही नहीं चलेगा। यही बात है, हमेशा छोटे-छोटे गोल्स बनाओ, उन गोल्स को कवर करो, उनसे आप क्या करोगे, आपको कॉन्फिडेंस आएगा और आप क्या एक अच्छे, एक बड़े, मतलब बड़े टारगेट को अचीव कर सकते हैं। चलिए अपनी क्लास को शुरू करते हैं। जैसा कि अब आप जानते हैं कि हम वोकैबुलरी धमाके सीरीज में आ चुके हैं और हम रूट वर्ड्स को कवर कर रहे हैं। हमने लगभग 15 से 16 क्लासेस कवर कर ली हैं। ये हमारी 17 नंबर की क्लास है। इससे पहले लगभग 15 क्लास हो चुकी हैं या 16 क्लास हो चुकी हैं। मैं आपको बता दूं, जो भी बच्चा आज क्लास में नया आया हो, मैं उसको बता देना चाहता हूं कि हम किस तरीके की चीज़ों को कवर करते हैं। हम एक मेन रूट वर्ड उठाते हैं, ठीक है, मेन रूट वर्ड होता है और एक रूट वर्ड की सीरीज होती है। उसके बाद हम क्या काम करते हैं, इनको हमेशा जोड़ देते हैं या इनको प्लस कर देते हैं या इनके साथ मिक्स करके एक नए वर्ड का फॉर्मेशन करते हैं। हम पूरे किसी भी वर्ड का क्या कहते हैं, एक तरीके से पोस्टमार्टम कर देते हैं या उसका ऑपरेशन कर देते हैं, जिससे हम उसकी जड़ तक पहुंच जाते हैं और जड़ को पहुंचने को ही रूट वर्ड्स कहा जाता है। चलिए, अगर बात समझ में ना आई हो न्यू स्टूडेंट्स को, तो हम एग्जाम्पल के, एग्जाम्पल के मीडियम को लेकर के, एग्जाम्पल के सामने आपको प्रेजेंट कर करके आपको समझाता हूँ कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ और मैं क्या करने वाला हूँ। तो पुरानी क्लास को जरूर देखिएगा, वहां पर आपको बहुत मजा आएगा, आपको समझ में आएगा हम किस तरीके की चीजों को कवर कर रहे हैं। ये वोकैबुलरी क्लास आपके लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यहाँ पर हम प्रीपोजिशन, फ्रेजल वर्ब, ईडियम, पूरा वोकैबुलरी की पूरी जिम्मेदारी ले ली है मैंने, और हम आपको इतना मैटर प्रोवाइड कराएंगे ना आपके समझने का नहीं है। और एग्जाम तो क्या आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो जाओगे वोकैबुलरी में, बस आपको पकड़ के रखना है मेरे साथ। तो चलिए, पहला वर्ड आ गया हमारे सामने लॉक्यू। लॉक्यू का मैंने आपको कल भी बताया था, ये एक सीरीज है। कुछ वर्ड्स हमारे कल कवर किए थे, कुछ हम आज कवर करते हैं। जैसे कि पहला हमारे सामने वर्ड आ गया लॉक्यू। लॉक्यू का मतलब होता है टॉक, टू स्पीक या से, यानी कि बोलना, कहना, ठीक है। तो चलिए आज इस रिलेटेड कुछ वर्ड्स हमारे सामने आ गए हैं, इन वर्ड्स को हम याद करेंगे। ट्रिक पे मैं ज़्यादा बिलीव नहीं करता। जब हमारा निमोनिक्स वाला सेक्शन आएगा, निमोनिक्स वाला, वहाँ पर हम ट्रिक लेकर के आएँगे। यहाँ आप एज it is याद कीजिए, अभी एक बार याद कराऊँगा, अभी हैंड रिवीजन कराऊँगा। स्ट्रक्चर में आप इस इन चीज़ों को देखोगे, फिर रिवीजन में देखोगे तो चार पाँच बार आपका अच्छे से रिवीजन हो जाएगा, तो वहाँ आपको कोई ट्रिक की जरूरत नहीं। दोस्तों याद रखना कि ट्रिक के लिए भी आपको एक ट्रिक की जरूरत होती है। इससे बेटर है कि ट्रिक से बचो, ट्रिक को अवॉइड करो और वर्ड को एज it is याद करो। कभी आपको पता है, मैं आपसे हमेशा बोलता हूँ, बहुत सारे आपने टफ वर्ड याद किए होंगे, लेबोरियस, इंथुसियाज्म, इनके लिए आपको इनकी ट्रिक, आपको कोई ट्रिक पता है इनकी क्या है? नहीं पता ना, और आपको एज it is याद है तो क्यों? क्योंकि आपने कई बार इनको रिपीट किया है। तो चलिए अपनी क्लास को शुरू करते हैं। हमारे सामने पहला वर्ड है ग्रामा। देखो मैं आपको समझाता चलूंगा, जो ग्रामा वर्ड है इसका मीनिंग होता है लोगोग्राम। जैसे किसी भी टी शर्ट का, जैसे हमारे एग्जाम्पल का एक लोगोग्राम है, या फिर कोई भी कोई भी साइन होता है, जैसे कि एंड होता है, है ना, एंड का एक लोगोग्राम होता है, ऐसे वाला, ऐसे वाला होता है ना। तो इस तरीके से जो एक तरीके से उसको डिफाइन करता है एक लोगोग्राम, उसको बोलते हैं हम ग्रामा। क्या बोलते हैं हम? ग्रामा, ठीक है। दूसरा वर्ड आता है हमारा इन। जहां कहीं भी आपको इन दिखाई देगा वो अपना मीनिंग लेगा नॉट, ठीक है, यानी कि इनका क्या मीनिंग होता है? Not. Third word, word आता है हमारे सामने, इनको याद करते जाइए मेरे साथ, ई या ई एक्स, दोनों का मतलब एक ही होता है। और इससे पहले वाली क्लास में हमने कवर किया था आउट, इसका क्या आंसर होता है? आउट। आउट से मतलब पॉजिटिव सेंस आएगा कि मतलब कोई भी चीज जो एक उम्मीद से ज्यादा बेहतर हो गई हो, है ना, जैसे कहते हैं आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस, है ना, इस तरीके से हम ई का यूज करेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट वर्ड आता है हमारा लॉक्यू। लॉक्यू मैं आपको बता दिया है क्या, टॉक टू स्पीक या से बोलना। देखो यही फायदा है रूट वर्ड्स का, ये वर्ड कल कवर हो गया था, ये वर्ड कल कवर हो गया था, ओमनी वर्ड आ चुका है पहले एक क्लास में, याद नहीं आ रहा कौन सी क्लास में आया है, ठीक है। मैग्नी वर्ड आ गया है, तो जिन जिन बच्चों ने पहले क्लास अटेंड किया है उनको तो मजा आ रहा होगा कि हाँ सर रिपीटेशन हो रहा है। और जो बच्चा नए आए हैं वो जब एक पूरी सीरीज कवर करेंगे पहले वाली, तब उनको बहुत मजा आएगा कि इस क्लास को देखने में। और अगर आप पहली बार भी आ रहे हैं तब भी मेरे साथ याद करो, क्यों जब आप अभी याद करोगे तो पुराने पर जाओगे तब आपको पुरानी वाली क्लास में बहुत ज़्यादा मजा आएगा, है ना। तो एक तरह का कॉम्बिनेशन है, ठीक है, मजे लो बस और इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ाई करो मेरे साथ। मेरे साथ रहोगे तो हंसते खेलते पढ़ोगे, बिंदास होके एकदम कूल, टेंशन छोड़ दो। नेक्स्ट वर्ड आता है हमारा इनैनी। <coughs> इनैनी का मीनिंग होता है स्टूपिड, सिली। याद करने का एक और तरीका रहता है, जैसे कि सपोज करो आपके आसपास कोई स्टूपिड है तो उसको दो तीन बार बोलो इनैनी, भाई वो इनैनी है, सचिन इनैनी है, राहुल इनैनी है। देखो बुरा मत मानना, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, हो सकता है किसी का नाम सचिन हो, है ना। मान के चलो मैं अपना नाम ले रहा हूँ अनुज, मान लो अनुज क्या है, इनैनी है, ठीक है। तो इस तरह से लेके चलो, ठीक है। तो इनैनी क्या हुआ, स्टूपिड, सिली, क्लियर हुआ। तो आपको ऐसे ही लेकर कि यार लेके चलना है, ठीक है। अब नेक्स्ट वर्ड आता है मैग्नी। मैग्नी का मतलब होता है मैग्नीफाई, जो बहुत शानदार हो, ग्लोरियस हो, बहुत बड़ा हो और ग्रेट हो। क्लियर बात। मैग्नी, मैग्नी प्रोनाउंसिएशन इसका इतना ऐसा है कि खुद अपने आप को डिफाइन कर रहा है कि, कि कोई भी चीज जो बहुत ज्यादा ग्रेट है।
Then word आता है हमारा मैली, यानी कि आप इसको ऐसे याद कर लो कि मैली हनी जो होता है ना वो ज़्यादा मेल्टी होता है ना, पिघला हुआ सा होता है ना, बिल्कुल <coughs> स्मूथ होता है, तो आप उसको यहाँ से याद कर लेंगे कि हनी कैसा है, मैली है। उसके बाद बढ़ते हैं हम ऑप, ओप, ऑप को याद रखेंगे। ऑप का मीनिंग क्या होता है, ऑपोजिट। तो सेम साउंड कर रहे हैं, ऑब, ऑप, क्या, ऑब और ऑप, ठीक है, इस तरीके से याद कर लेना। ऑब, ऑप मतलब ऑपोजिट, ठीक है, ऑप का मतलब क्या होता है, ऑपोजिट। उसके बाद आता है ओमनी। ओमनी वर्ड आपने बहुत अच्छे सुना होगा, ओमनी पोटेंट, ओमनीसिएंट, सारे वर्ड <coughs> बहुत कॉमन वर्ड है। इसका आंसर होता है ऑल। ओमनी वर्ड जब भी आएगा तो वो अपने साथ मीनिंग लेगा ऑल का। पॉसी, पॉसी याद रखो, और पॉसी का मीन्स क्या होता है, स्मॉल अमाउंट। जैसे कि सपोज करो आपको किसी ने थोड़ी सी रकम दी, आपने फादर से अपने आपने हंड्रेड रुपीज मांगे और उन्होंने आपको क्या करा, टेन रुपीज दे दी, तो नहीं वन बाई टेन दे दिए, तो वन बाई टेन जो है वो एक पॉसी अमाउंट है। कैसी है, पॉसी अमाउंट, इस तरीके से याद करो, ठीक है। मैनी, मैनी मतलब होता है मैनुअल, जो चीज हाथों से हो, हाथों से चीज हो। जैसे कि पहले जो कॉपी चेक होती थी किसी भी एग्जामिनेशन में वो मैनुअली होती थी, कहते हैं ना मैनुअली कॉपी चेक हो रही है। जितने भी वर्ड्स है ना एग्जाम में, हमेशा देखना आपने आपके आसपास के वर्ड आएंगे जो आपके टच होंगे, जो मतलब स्टेशन पर आप स्टेशन पर जाया करो तो वहाँ चीज़ों को पढ़ा करो, इंग्लिश में जो लिखा करो, मेट्रो स्टेशन पर जाया करो तो वहाँ पर देखा करो, यही सब चीज़ें आती हैं एग्जाम में। एग्जामिनर देखना चाहता है कि आपको आपकी सराउंडिंग की कितनी नॉलेज है, है ना, तो ये सब चीज़ें आती हैं, ठीक है। तो चलिए एक बार मैं फिर से बता देना चाहता हूँ आपको, ताकि आपको बहुत बेहतर हो जाए। मुझे जल्दी किसी बात की नहीं थी, मुझे बस जिम्मेदारी मेरी है कि आपको इस क्लास में याद हो, और इसके बाद जिम्मेदारी आपकी है कि आप उसको कितने बार रिवीजन करते हैं। दोस्तों परमानेंट इस दुनिया में कुछ भी नहीं है, आप कुछ भी याद करोगे भूल जाएगा, मैं कितना अच्छा समझा दूं भूल जाएगा। सच्चाई यही है कड़वी कि आपको स्वयं प्रयास करना पड़ेगा। मैं आपको समझा दूंगा, मेरी जिम्मेदारी यह है कि आपको एक एक वर्ड तोड़ दूं और यहाँ क्लास में बिल्कुल मस्त तरीके से याद करा दूं। उसके बाद जो सच्चाई है वो आप पर है, आप याद करेंगे आपके नंबर आएंगे। आपको प्रयास करना पड़ेगा अपनी तरफ से। हम आपको बेहतर से बेहतर प्रोवाइड करा सकते हैं, अच्छे से अच्छे से अच्छा बता सकते हैं, लेकिन आपकी भी उतनी जिम्मेदारी बनती है कि आप उसको अच्छे से याद करें, ठीक है। सच्ची बात, अच्छी बात, ठीक है। उसके बाद दोबारा से रिवीजन करा देता हूँ। ग्रामा, ग्रामा मतलब मैंने बताया लोगों के नाम, जैसे कि एंड वाला हो गया। इन मतलब क्या होता है, नॉट. ई मतलब क्या हो गया, आउट। ई मतलब आउट। लॉक्यू मतलब स्पीक। इनैनी मतलब क्या होता है कि आपका स्टूपिड, भाई कोई बच्चा है आपके आसपास उसको सोचो वो क्या है, इनैनी है ना। जितना इमेज बनाओगे इतना याद होगा। मैग्नी, मैग्नी अपने आप में डिफाइन कर रहा है ग्रेटनेस को। मैली मतलब हनी कैसा है, मेल्टी है, हनी है। ऑप क्या था, ऑपोजिट। ओमनी मतलब इजीली आपको पता ही है ऑल। पॉसी यानी कि स्मॉल अमाउंट, जिसमें मैंने आपको बताया कि दस रुपए हैं वो एक पॉसी अमाउंट है हंड्रेड रुपीज के आगे। मैनी मतलब होता है मैनुअली। क्लियर, आगे बढ़े। देखो यहाँ टाइम लगा, पहली स्लाइड में टाइम लगा, लेकिन अब आपको अब फायदा आएगा। अब देखो अब बात आपको समझ में आएगी कि मैं पहली स्लाइड में इतना क्यों जोर देता हूं।
चलिए देखो अब हमारा खेल शुरू हो जाता है। देखो पहला वर्ड आया हमारे सामने ग्रामालॉग, इसका स्ट्रक्चर तोड़ेंगे और फिर इसके एक्सप्लेनेशन पर आएंगे। तो स्ट्रक्चर तोड़ते हैं, जैसा कि मैं हमेशा बताता आया हूं क्या कि ग्रामा, ग्रामा मैंने इससे पहले वाली स्लाइड में क्या बताया था, क्या होता है, लोगोग्राम। मैं आपको लिख देता हूं, हालांकि नीचे लिखा हुआ है लोगोग्राम। तो ग्रामा क्या हो गया हमारा, लोगोग्राम। और उसके बाद क्या बचा हमारा, लॉक्यू। तो लॉक्यू हमारा मेन वर्ड था ना, मेन रूट वर्ड था ना, जिसका क्या मीनिंग थे, टू स्पीक, से और टॉक। तो लॉक्यू क्या हमारा हो गया स्पीक। तो ग्राम अलग है लोगोग्राम, लॉक्यू मतलब टू स्पीक। तो एक्सप्रेशन क्या होगी, अ साइन और सिंबल रिप्रेजेंटिंग अ वर्ड। एक ऐसा साइन या ऐसा सिंबल जो किसी वर्ड को डिफाइन करता हो, ठीक है बच्चा। तो कोई यहाँ पर अब आप ये मत कहने लगा ना सर इसका हिंदी मीनिंग बताओ। अब आप खुद सोच लो मैं इसका हिंदी मीनिंग कैसे बताऊं, ऐसे कैसे हो सकता है। जब आपको इंग्लिश में अच्छे समझ में आ रहा है तो इंग्लिश की हैबिट डालो ना। जितना आप जहां आप जहां मेरे को लगेगा कि यहाँ हिंदी मीनिंग बताना है, एक शब्द में उसका आंसर दिख रहा है, मैं डेफिनेटली बताऊंगा आपसे कहे हुए ना। लेकिन जहां अब यहाँ पर साफ साफ नजर आ रहा है कि ग्रामर लॉ की परफेक्ट डेफिनेशन एक्सप्लेनेशन समझ में आ रही है ना आपको, क्या समझ जाओ। एग्जाम में आपको हिंदी तो लिखवाई नहीं जाएगी, आपसे ऑब्जेक्टिव भी तो सॉल्व कराए जाएंगे, बस तो बहुत है ना समझने के लिए। क्या अ साइन, ये किसका साइन है, डॉलर का है, नहीं है। तो यही आपको याद करना है। अब आपने डॉलर को याद कर लिया तो आपको क्या समझ में आ गया कि डॉलर क्या है, एक ग्रामर लॉक्यू है। क्या है, ग्रामर लॉक्यू, यानी कि एक साइन है, सिंबल है डॉलर का। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल देखो, मैंने आपको बता दिया एग्जाम्पल क्या कि डॉलर स्टैंड्स फॉर डॉलर, यानी कि जो ये इस तरीके वाला साइन है, डॉलर वाला जो साइन है वो स्टैंड फॉर किस लिए है, डॉलर के लिए। Clear cut. चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं इनोलोक्वेंट। इनोलोक्वेंट का मतलब होता है, कैसे समझेंगे इसको, देखो अपने आप ही मतलब निकालने की कोशिश करेंगे और पहुंचेंगे हमारे आंसर तक। कैसे, देखो इन मतलब क्या होता है हमारा, क्या होता है इन, मैंने आपको बताया not, clear. और ई मतलब क्या बताया मैंने आपको, आउट। और उसके बाद लॉक्यू मतलब क्या आया हमारा, स्पीक। ये तीन ही आंसर निकल कर आए हमारे रूट वर्ड से, क्लियर। अब देखो नॉट, अगर आप तीनों को एक, एक मैं आपको जो नए बच्चे हैं ना वो तो समझ लो कि मैं एक तरीके से मान लो मेहनत कर रहा हूँ उस पर इन क्लास में, क्यों, क्योंकि मैं चाहता हूँ हर बच्चे को समझ में आए, जो पुराने बच्चे हैं उनको ये बिल्कुल समझ में आ रहा होगा किस तरीके से होता है। तो इस तरह से देखो बिल्कुल खोल दिया आपके सामने, इससे बेहतर और कुछ नहीं हो सकता, समझ लेना बस ध्यान से। Not out speak, not out speak, speak मतलब क्या होता है, बोलना, ठीक है, टू स्पीक या टॉक कुछ भी कह दो। तो नॉट बोलना, इतना तो समझ में आया कि नॉट बोलना, नहीं बोलना, नहीं बोलना। अब जैसे आया आउट हमारा, तो मैंने आपको बताया था कि आउट हमेशा आता है हमारा किसके लिए, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस के लिए। जब आप कुछ बहुत अच्छा बोलते हैं, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करते हैं, तो वहां पर आता है हमारा आउट, ठीक। वैसे वो दूसरा वाला आउट नहीं है कि गेट आउट वाला, ये ई वाला आउट वाला है। अब उसके आगे लग गया नॉट, तो not out मतलब क्या हो गया कि आपने कुछ अच्छा नहीं करा, और क्या अच्छा नहीं करा, स्पीक अच्छा नहीं करा। तो जब स्पीक अच्छा नहीं करेंगे तो उसको क्या बोलेंगे, Not fluent, यानी कि आप जो है वो बोलने में एकदम फ्लुएंसी नहीं है आपके, अटक अटक के बोलते हो, इसलिए क्या है वो नॉट फ्लुएंट है। आई बात समझ में? देखो बच्चों आपके सामने पूरा पोस्टमार्टम कर दिया, आप मत कहना कि समझ में नहीं आया, ठीक है। अब नेक्स्ट वर्ड पढ़ते हैं हमारा लोकाक्सियस। देखो ये वर्ड बहुत आसान है, क्यों? ये आपको जो हमारा मेन रूट वर्ड है लॉक्यू, वो अपने आप में ही बता रहा है। लॉक्यू मतलब होता है स्पीक, स्पीक और एशियस आया हमारे एडजेक्टिव के लिए, तो क्या हो गया? बोलने वाला। तो बोलने वालों के क्या बोलेंगे? बातों नहीं। जैसे कि आप इमेज में देख रहे हो क्लियरली ये जो गर्ल है वो बहुत ज्यादा बोल रही है, तो उसको हम क्या बोलेंगे? लोकाशियस, ठीक है। एक्सप्लेनेशन एक्सट्रीमली टॉकटेटिव, यानी कि बहुत ज्यादा बोलने वाला या बोलने वाली। क्लियर? नेक्स्ट वर्ड बढ़ते हैं हमारा इन एली, थोड़ी सी अब स्पीड पकड़ेंगे। इन एलिलोक्वेंट, इन एनी मैंने आपको क्या बताया था? स्टूपिड, और लॉक्यू मतलब टू स्पीक, यानी कि कैसी स्पीक हो रही है हमारी। इन एनी मतलब क्या बताया? स्टूपिड, ठीक है। और इस, और उसके बाद लॉक्यू मतलब स्पीक, तो स्टूपिड स्पीक का क्या मतलब हो गया? स्टूपिड मतलब बेवकूफ, बेवकूफी, और स्पीक यानी कि बोलना, तो बेवकूफी बोलना मतलब बेवकूफी भरा बोलना। इस तरीके से हम चीजों को लिंक करते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक्सप्रेशन देख लेते हैं इसकी क्या है। Speaking foolishly not fluent, clear. चलिए आगे बढ़ते हैं। मैग्नी, मैग्नीलोक्वेंट होता है मैग्नीफाई, यानी कि लॉफ्टी, ग्रैंडियस, ग्रेट, स्टाइलिश, इस तरीके से हम इसको डिफाइन करते हैं। तो मैग्नी का क्या मतलब हो गया हमारा? मैग्नीफाई, और लॉक्यू मतलब टू स्पीक, यानी कि मैग्नीफाई बोलना, ग्रैंडियस स्टाइल में बोलना। अब गर्ल को देखो, इसको देख करके, इमेज को देख करके याद किया कीजिए क्या कि ये कैसी स्पीकिंग कर रही है, मैग्नीलोक्वेंट तरीके से, स्टाइलिश तरीके से बोल रही है। तो ये क्या हो गया हमारा? मैग्नीलोक्वेंट। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वर्ड आता है हमारा मैनिलोक्विम। देखो मैनिलोक्विम को कैसे याद करेंगे? मैंने आपको क्या बताया था कि मैनी का मतलब क्या होता है? मैनुअल। मैनी का मतलब क्या होता है? मैनुअल, ठीक है। तो हमारा क्या हो गया उससे? मैनुअल, है ना। और उसके बाद क्या आ गया हमारा? लॉक्यू। लॉक्यू मतलब बोलना, तो हाथों से बोलना, हाथों के इशारों से बात करना, तो वो क्या हो गया हमारा? मैनिलोक्विम। क्लियर कट हो गई बात क्लियर? तो हाथों के इशारे से बात करना। बहुत सारे बच्चे होते हैं जो बोल नहीं पाते हैं, तो वो क्या कर, हो क्या होते हैं, हाथों के इशारे से बात करते हैं, मैनिलोक्विम करते हैं। तो अगर आपके आसपास भी कोई ऐसा बच्चा हो तो इमेज बनाओ उसके माइंड में और सोचो क्या है वो मैनिलोक्विम है, तो आपको अच्छे से याद हो जाएगा। एक्सप्लेनेशन पर आएंगे इसकी। Speaking by using signs with hands and fingers. कुछ बच्चे होते हैं जो हाँ नहीं बोल पाते हैं, उनके लिए मैनिलोक्विम वर्ड हम यूज करते हैं। क्लियर? आप बात आ रही समझ में कि किस तरीके से लेके चल रहे हैं। अब आ गया ये मेलिलोक्वेंट। तो मेली मतलब हमको क्या बताया था, कैसी मधुर, बिल्कुल हनी की तरह, है ना, शहद वाली भाषा। और लॉकिन यानी कि टू स्पीक, तो यानी क्या मतलब हो गया इसका कि मधुर भाषा, अच्छे से जो बोलता हो, बिल्कुल स्मूथली जो बोलता हो, है ना। देखो स्ट्रक्चर आ गया, मैन मतलब हनी और लॉकी मतलब टू स्पीक, तो क्या हो गया, मधुर बोलना।
है ना, speaking with sweetly and harmoniously, ठीक है, हो गया क्लियर। चलिए बहुत आसान है, मैं कह रहा हूं ना, पहली स्लाइड में आपने ध्यान दिया तो बहुत आसानी से कवर हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड पर आते हैं हमारा ओबोलोक्यू। ओबोलोक्यू मैंने आपको क्या बताया था, ओ मतलब क्या बताया था आपको, ऑपोजिट, और लॉक्यू मतलब टू स्पीक, यानी कि अपोजिट बोलना। अब देखो ये देखो इमेज में एक दूसरे के क्या है, ये इस पर उंगली उठा रहा है, ये इस पर उंगली उठा रही है, ऐसे तो होता है क्या? <coughs> हो जाती है ना हस्बैंड वाइफ में लड़ाई जब दबाकर, और झुकना किसको पड़ता है, इन बेचारे को। हाँ बिल्कुल भाई ऐसे ही होता है, है ना। <coughs> तो <coughs> माफ करना, ठीक है। तो और मतलब क्या होता है ऑपोजिट, और लॉक्यू मतलब टू स्पीक, यानी कि ऑपोजिट बोलना, यानी कि विरोधाभास बात या बुरा बोलना। क्लियर, इविल स्पीकिंग, समझ में आई बात। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब थोड़ी सी स्पीड पकड़ रहे हैं, हम चीजों को समझ में आ गया है, ज्यादा बोर नहीं करूंगा आपको, जल्दी जल्दी बढ़ेंगे। ओमनी, ओमनी मैंने आपको क्या बताया था, ऑल, और लॉकिन यानी कि स्पीक, तो ऑल स्पीक बिल्कुल आसानी से बता रहा हूं। आप यही तो कहोगे सर ऑल स्पीक हो गया, आप क्या करें। तो बच्चों, मेरे स्टूडेंट, मेरे प्यारे भाइयों, मेरे प्यारी बहनों, सुनो, ऑल स्पीक से आप क्या मतलब निकाल सकते हैं, जो सब चीजों के बारे में बोलता हो, जिसको सब चीजों के बारे में बोलता हो, उसी को तो बोलेंगे हम ओमनिलोक्वेंट, सर्ववक्ता, स्पीक अबाउट एवरीथिंग। कोई होता है ना, आ जाता है मुझको उसके बारे में पता है, मुझे उसको बारे में पता है, मुझको ये पता है, मुझको वो पता है, है ना। होता है जरूर किसी ग्रुप में, उसको पूरी नॉलेज होती है दुनियादार की, दुनियादारी की, और मगर वो कर कुछ नहीं पाता। हाँ, तो ऐसे बच्चे से बच कर रहना है, ठीक है। तो पॉसी मतलब क्या होता है हमारा, स्मॉल, लॉक्यू मतलब क्या होता है, स्पीक। तो स्मॉल बोलना, स्मॉल बोलना मतलब संक्षेप बात, speaking by using few word, है ना आसान? हाँ बिल्कुल, बहुत आसान है। तो चलिए कंसाइज को बोलते हैं इसको, यानी कि स्मॉल बोलना, कम बोलना, कंसाइज बोलते हैं संक्षेप। तो चलिए अब आपकी बारी स्टार्ट हो गई है, अब आपको रिवीजन करना है फटाफट से। मैं आज इसका आंसर फ्लैश नहीं करूंगा, मैं आपको बता दूंगा सब बच्चों को क्या काम करना है, आंसर टाइप करके कमेंट बॉक्स में जरूर बताने हैं। उसके बाद आज मैं आपके लिए एक छोटा सा सरप्राइज लेकर आया हूँ। एक बच्ची ने रिक्वेस्ट की थी, एक स्टूडेंट ने रिक्वेस्ट की थी कि सर ऐसा भी कीजिए, आप एक बात हमेशा याद रखना, मेरी हर कमेंट पे, अब आप फटाफट से आंसर टाइप कीजिए, मेरी बात सुनते रहिए, मेरी हर कमेंट पे नजर रहती है, कौन क्या कमेंट कर रहा है, कौन क्या बोल रहा है, कौन क्या पूछ रहा है, मुझे सबके बारे में एक एक बात पता रहती है। कौन बच्चा डेली क्लास आपको ले, ले रहा है, कौन अपना फीडबैक दे रहा है, मेरी हर एक पे नजर है, तभी तो मैं क्लास में बराबर उनके नाम लेता रहता हूँ, ठीक है। तो फटाफट से आंसर टाइप कीजिए, फिर बढ़ते हैं अपनी अगली क्लास में और जानेंगे आज हमारे सामने क्या नया आया है, और उसी लिए उसी हिसाब से हम अपनी क्लास में हम आगे बढ़ेंगे। क्लियर? तो चलिए, तो चलिए करते रहिए, शाबाश, आप कर लेंगे और आप अच्छे से टाइप करेंगे। मुझे आपसे बहुत उम्मीद है कि आप अच्छे से आंसर्स को टाइप करेंगे।
ठीक है, तो इतना टाइम बाकी I think काफ़ी है। और अगर आप नहीं कर पाए हैं, मुझे पता है कि शायद इतनी जल्दी ट्रांसलेट टाइप नहीं होते हैं, तो मैं आपके सामने बस ये इसलिए रोकता हूँ ताकि आप उसको एक बार देख लें, एक नज़र मार लें, और जब पूरी क्लास हो जाए तब टाइप करें। मैं कह रहा हूँ ना, जो बच्चा मेरे पास बहुत मतलब मुश्किल से सात या आठ बच्चे से टाइप करते हैं, लेकिन मैं गारंटी दे रहा हूँ कि जो टाइप कर रहे हैं उनको परफेक्ट याद हो रहा है एंड टू एंड, क्योंकि मेरे साथ आप कर लोगे उसके बाद कॉपी बंद, बस्ता बंद, है ना, खेल खत्म। तो चलिए अब आप क्लास को यहीं खत्म करते हैं रूट वर्ड्स की, ज़्यादा समय नहीं लेंगे, और अपनी अगली क्लास में आते हैं जिसमें हमें कवर करना है क्या, आज हम कवर करेंगे प्रीपोजिशंस। क्लियर? तो चलिए अपनी वोकैबुलरी धमाके अगली क्लास के लिए तैयार हो जाइए, जिसमें हम कवर करेंगे हमारी प्रीपोजिशंस। तो चलिए आज हमारे देखते हैं हमारे सामने पहली प्रीपोजिशन क्या आ गई है। ये सेक्शन हमेशा थोड़ा सा आसान रहता है as compare to root words. तो ठीक है, जल्दी जल्दी से फटाफट से हमारा कवर करेंगे। जैसा कि मैं हमेशा बताता हूँ, जो बच्चे पहली क्लास में पहली बार आए हैं क्लास में, मैं उनको बता दूं कि मैं एक प्रीपोजिशन लेता हूँ, उसके साथ एक हिंट, हिंट रखता हूँ, एक एग्जाम्पल होता है, ठीक है, और उसका मीनिंग होता है। तो हिंट से क्या फायदा होता है, हमें, हमें याद हो जाता है। जैसे कि आपको क्या काम करना है, बिवेयर ऑफ, आपने बहुत सारे डोर्स के आगे जो कोठियां वगैरह होती है ना, बड़े बड़े हाउस होते हैं, उनके आगे बोर्ड लगा रहता है, क्या, बिवेयर ऑफ डॉग्स। तो आपको ऐसे ही याद रखना है, क्या, बिवेयर ऑफ डॉग्स, और यही हमारा हिंट है। देखो हिंट आ गया ना, hint dogs, example beware of dogs, ठीक है। तो इस तरीके से हम याद करते हैं। हिंट क्या हो गया हमारा, डॉग्स, यानी कि आपको कैसे याद रखना है, बिवेयर ऑफ के आगे क्या लगाना है, डॉग्स लिखना है, ऐसे याद रखना है, बिवेयर ऑफ डॉग्स। तो आप इस तरीके से याद करोगे ना तो आपको ये ऑफ वाला सेक्शन है वो अच्छे से याद हो जाएगा। और इसका मीनिंग होता है से सावधान होना, एग्जाम्पल बिवेयर ऑफ डॉग्स, ठीक है। एग्जाम्पल इसका ऐसे ही याद रखेंगे तो ज़्यादा बेहतर से याद होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा ब्लश एट। देखो ब्लश एट का मीनिंग होता है किसी भी चीज़ से झेप जाना। अब यहाँ दो प्रीपोजिशन आएंगी, क्या आएंगी वो आपको बताऊंगा जब दूसरी आएगी, ठीक है। मीनिंग होगा हमारा किसी चीज़ से झेप जाना। हिंट क्या है हमारा, प्रेज, यानी कि अगर आपकी प्रशंसा हो रही हो, सपोज करो आपकी कोई प्रशंसा कर रहा है, है ना, ऐसे कहते क्या कह रहे हो सर, बड़ी मुश्किल में होती है हमारी तारीफ, और पापा तो बिल्कुल करते ही नहीं। भाई पापा किसी की तारीफ नहीं करते, है ना, वो हमेशा आपकी तारीफ बाहर करते हैं। आपके पापा आपकी तारीफ बाहर जाके करते हैं, और ये सही भी है भाई। अगर आपकी तारीफ आपके मुंह पर होगी, आपके सामने होगी, है ना, फेस पर होगी, तो आपके भाव थोड़े से बढ़ जाएंगे, है ना। तो आपकी तारीफ होती है आपके घर वालों से, लेकिन आपके सामने नहीं और पीछे होती है। और सच बताऊं, तारीफ हमेशा पीछे ही हो तो ही बेहतर है, तभी मज़ा है, है ना। तब आपसे आगे कोई कहे कि वो आपके बारे में वो कैसा कह रहा था, तब आपको मज़ा आएगा। तो <coughs> चलिए, ब्लश एट का मतलब होता है किसी से शर्मा जाना या फिर थोड़ा सा शाई हो जाना, झेप जाना। तो ब्लश एट हो रहा है किससे, प्रेज से, आपकी तारीफ से, आप ब्लश एट हो गए हैं अपनी तारीफ से। तो एग्जाम्पल पर आते हैं, he blush at the time of dance performance, यानी कि वो झेप गया अपनी डांस परफॉर्मेंस के टाइम पर अटक गया। कोई कोई होता है ना एकदम स्टेज पर आते एकदम ब्लैंक हो जाता है, तो उस तरीके से हम यूज करते हैं हमारा ब्लश एट। अब दूसरा आएगा हमारा ब्लश विद, नहीं ब्लश फॉर, सॉरी, तो दूसरा आता है हमारा ब्लश फॉर। अब ये जो ब्लश फॉर है ना, एक आया ब्लश एट, झेप जाना, शर्मा जाना, ये ब्लश फॉर आता है किसी भी किसी के कारण जो बेइज्जती कर देते हैं, क्या ना, एक दूसरे की बेइज्जती कर देते हैं ना, उसके कारण जो लज्जित, जो आप मतलब क्या हो जाते हो, लज्जित हो जाते हो ना, उसको बोलते हैं क्या, ब्लश फॉर। क्लियर? तो हमारा हिंट आता है हमारा अ फॉल्ट, यानी सपोज करो आपने कोई क्राइम कर दिया, आपके छोटे भाई ने कोई क्राइम कर दिया, किसी को मारपीट कर दी, किसी को गाली गलौज कर दिया, और आप बड़े भाई हैं तो उसके जो छोटे जिसको मारा उसके उन्होंने क्या काम करा, आपको सुना दिया उसके किसी फैमिली ने, आपके तो किया छोटे भाई ने, और बड़े भाई को क्या करना होना पड़ रहा है उसके कारण ब्लश फॉर होना पड़ रहा है, तो इसलिए हम क्या यूज करते हैं हमारा ब्लश फॉर, यानी कि अ फॉल्ट। ठीक है, एग्जाम्पल पर आते हैं, you makes me blush for your behaviour, यानी कि तुमने क्या काम कर दिया, मुझे अपने बिहेवियर के कारण शर्मिंदा कर दिया, लज्जित कर दिया। क्लियर? नेक्स्ट बढ़ते हैं, ब्लाइंड इन। हाँ हाँ, ये आया है अब, अब आ गई होगी सबके चेहरे पर स्माइल। हाँ शरारती स्टूडेंट्स, जानता हूं मैं, ये लव को देख करके है ना आपके माइंड में कुछ ना कुछ खुराफाती घूमने लगता है। हाँ तो <clears throat> चलिए इसको भी याद करते हैं, बहुत अच्छा वर्ड है। हम्म, गुरुजी आप ही बढ़िया बोल रहे हो, हमें तो बढ़िया लगेगा ही, है ना। हाँ तो चलिए पढ़ते हैं ब्लाइंड इन। देखो ब्लाइंड इन का मतलब होता है किसी चीज में अंधा हो जाना, और सबसे बढ़िया आप अंधे कहाँ होते हैं, प्यार में। The three magic word of love, है ना, बोलते हो ना, पता नहीं कहाँ का बोला होगा, ये तो आप ही जानते हैं। तो उसमें ब्लाइंड इन होना क्या होता है आपका, अंधा होना। जब आप किसी चीज में अंधे हो जाते हो, जरूरी नहीं है प्यार में, आप आंख से भी अंधे हो सकते हो, तो वहां पर भी हम ब्लाइंड इन करते हैं, ब्लाइंड इन आई, ये हमारा हिंट है। लेकिन ब्लाइंड इन का एक्चुअल मीनिंग होता है किसी भी काम में। सपोज करो आप पढ़ाई में अंधे हो गए, किसी बाइक राइडिंग में अंधे हो गए हो, आपको घूमने का शौक है तो आप उस चीज में अंधे हो गए, मतलब किसी भी चीज की लत लग गई ना, तो वहां ब्लाइंड इन यूज होता है। तो क्या एग्जाम्पल हुआ, nowadays he is blind in love, आजकल वो प्यार में अंधा है, पागल है। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड आता है हमारा ब्लाइंड टू। अब ब्लाइंड टू को कैसे याद करेंगे? ब्लाइंड टू होता है किसी भी चीज के प्रति अंधा हो जाना। एक तो होता है किसी चीज में, जैसे प्यार में अंधा हो गया, अब किसी चीज में कि फॉर एग्जाम्पल हिंट क्या था इसका, एग्जाम्पल पर आते हैं फिर हिंट पर चलेंगे। We should not be blind to the fault of our children, यानी कि हमको अपने बच्चों की गलतियों पर एकदम नजरअंदाज नहीं करना चाहिए, उसके प्रति अंधा नहीं होना चाहिए। मतलब सपोज करो आपके बच्चे ने कोई, कोई गलती कर दी और कोई शिकायत करने आया तो ये मत सोचे कि ये मेरा बच्चा है तो इग्नोर कर दो, नहीं नहीं, उसको पनिश करना है। तो इसलिए हिंट मैंने रखा है यहाँ पर क्या, the fault of our, our children. कोई कोई पेरेंट्स जो है वो अपने बच्चों के जो बिहेवियर होता है, उनका जो एटीट्यूड होता है, उसके, उसके, उसको लेकर के क्या हो जाता है, ब्लाइंड टू हो जाते हैं। क्लियर, समझ में आ रहा है ना। नेक्स्ट वर्ड आता है हमारा बोर्न ऑफ। बोर्न ऑफ का मतलब होता है पैदा होना, हिंट लेते हैं हमारा पेरेंट्स, बहुत आसान वर्ड है। एग्जाम्पल है he was born of Indian parents, यानी कि जब बॉर्न ऑफ आए या बॉर्न इन आए तो इसका मीन्स होता है हमारा पैदा होना। यानी कि आप किसी भी चीज़ को, जैसे कोई भी चीज़ पैदा हो रही है, मतलब बच्चा जैसे पैदा होता है, तो उसके लिए हम क्या यूज करते हैं हमारा बॉर्न ऑफ या born in. Example he was born of Indian parents. Clear. Next word आता है हमारा beset with. Beset with होता है किसी चीज़ से हमारा ग्रस्त होना। जैसे आप कोई भी चीज़ है, कोई, कोई भी पर्सन है, वो किसी डिसीज से बीसेट विद हो सकता है या किसी प्रॉब्लम से, किसी टेंशन से। अगर कोई किसी चीज़ से बिल्कुल बीसेट है यानी कि ग्रस्त है, तो हम क्या यूज करते हैं वहां पर बीसेट विद, प्रॉब्लम से बीसेट विद है, है ना। सबकी लाइफ में प्रॉब्लम, सबकी लाइफ की टेंशन है सब, लेकिन हर एक को अपनी प्रॉब्लम्स को फेस करना है, उसको ओवरकम करना है। तो एग्जाम्पल क्या है हमारा, the plan was beset with difficulties from the beginning. जो प्लान था वो शुरू से ही क्या था, बीसेट विद था, ग्रस्त था डिफिकल्टीज से। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आता है हमारा बार्गेन विद। तो ये तो आपको क्लियर आसानी समझ में आ गया होगा कि बोल भाव करना। और बार्गेन विद का जो हिंट लिया है मैंने शॉपकीपर लिया है। आपको हमेशा बता दूं, दोबारा बता दूं, हमेशा ऐसे याद करना है, बार्गेन विद शॉपकीपर। ठीक है, बार्गेन विद किससे हो रहा है, शॉपकीपर से। इस तरीके से हमको याद करना है। एग्जाम्पल, she drove, एक second, she drove a hard bargain with the seller. उसने क्या काम किया, बार्गेन किया बहुत ज्यादा, हार्ड, हार्ड बार्गेन मतलब कि बहुत ज्यादा, इससे सेलर से, जो घर पे सेलिंग करने आता है, सेल्समैन। नेक्स्ट बढ़ाता है हमारा बेंट डाउन। बेंट डाउन का मतलब होता है लग जाना, किसी चीज की तरफ तुल जाना। इसका जो डिक्शनरी में जो मीनिंग था वो था तुल जाना, लेकिन तुल जाना आपको समझ में नहीं आएगा, आपको समझ में आएगा लग जाना। जैसे आप किसी चीज पर लग गए हो, अपने प्रोजेक्ट पर लग गए हो, अपनी पढ़ाई पर लग गए हो, तो उसको क्या बोलोगे हमारा बेंट डाउन। हिंट क्या हो गया हमारा प्रोजेक्ट, या you are bent on your project. तो आप क्या अपने प्रोजेक्ट को लेकर के क्या है, बेंट ऑन है। Example, the worker is fully bent on the project. जो वर्कर है वो फुल्ली क्या है, लग गया है अपने प्रोजेक्ट को लेकर। नेक्स्ट वर्ड आता है हमारा believe in. Believe in yourself, सबसे बढ़िया कि आपको खुद के अंदर विश्वास रखना है। परफेक्ट इमेज है बिल्कुल कि आपको शीशे के सामने जाना है और जो, जो डायलॉग मैंने जनरेट किया है, हो जाएगा, कर जाएगा, तू बन जाएगा, इस डायलॉग में बहुत दम है, याद रखना। बहुत सोचा है तब जाकर के निकल कर आया है और ये जनरेट किया है मैंने, तो उसको मतलब आप अपनी लाइफ में उतार लो, बिल्कुल बोलो मेरे साथ, हो जाएगा, कर जाएगा, तू बन जाएगा, है ना। तो मीनिंग क्या है, किसी चीज में विश्वास, हिंट योरसेल्फ, आपको खुद के अंदर विश्वास होना चाहिए। Example, you have to believe in yourself, यानी कि आपको खुद में विश्वास होना चाहिए, करना है। ठीक है, क्लियर, यहाँ तक बात समझ में आई। हमारी दस की दस प्रिपरेशन हो गई है। अब आपका टाइम शुरू होता है रिवीजन का, तो फटाफट से इसका रिवीजन कीजिए और आपके सामने दस के दस वर्ड लिखे हुए हैं, आप फटाफट से दस के दस वर्ड को रिवीजन कीजिए और बहुत बेहतर होगा कि आप क्लास ओवर करने के बाद सभी के आंसर टाइप करके जरूर बताएं। तो चलिए फटाफट से रिवीजन कीजिए अपनी आंखों के सामने और देखिए आप कितनों का आंसर दे पा रहे हैं।
आपके पास थर्टी सेकंड्स हैं, थर्टी सेकंड में सारे वर्ड्स का आंसर कीजिए और दो चार मिनट, दो चार, दो चार मिनट कह रहा हूँ, बीस सेकंड और एक्स्ट्रा ले लेना, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हम हर एक वर्ड का क्या है कवर करेंगे, ठीक है, अच्छे से, ठीक है। तो फटाफट से रिवीजन कीजिए, फटाफट से, फटाफट से जो जो मैंने हिंट आपको बताए थे उनको याद कीजिए ताकि आपको बहुत अच्छे से क्या है वो याद हो जाए, ठीक है। तो चलिए फिर जब हमारी क्लास ओवर हो जाएगी तो जो कल की क्लास मैंने आपको बताया था ना, जिन जो रिव्यू होंगे मैं ज़रूर बताऊंगा कि कौन बच्चे ने क्या रिवीजन, रिवीजन किया है, क्या रिव्यू दिए हैं, ठीक है। तो आपके सामने मैं आंसर फ्लैश कर रहा हूँ, उसके बाद मैं उन बच्चों के नाम लूंगा जिन्होंने कल की क्लास में फीडबैक दिया है, आंसर्स किए हैं, ठीक है। तो क्या है, फटाफट से बढ़ते हैं अपने सॉल्यूशन की तरफ। पहला देख, देखते जाइए और सुनते जाइए मेरे साथ। बिवेयर ऑफ मैंने बताया था डॉग्स, ठीक है, फटाफट से लिखता हूँ। ब्लश एट क्या कहते हैं, परफॉर्मेंस से, डांस परफॉर्मेंस से क्या है वो ब्लश एट हो गया था, ठीक है, बोल रहा हूं मैं, ठीक है, सुनते जाना। ब्लश फॉर मतलब बिहेवियर, भाई का, छोटे भाई का बिहेवियर था, उसके कारण आपको लज्जित होना पड़ा। ब्लाइंड इन लव में आप अंधे हो गए, है ना। ब्लाइंड टू किसी चीज के प्रति आप अंधे हो गए, आपको <coughs> अट्रैक्ट हो गए किसी चीज की तरफ, <coughs> है ना। तो बॉन्ड ऑफ बॉन्ड इन ये यूज होता है बच्चों के लिए जब पैदा होते हैं वो किसके, पेरेंट्स के थ्रू। तो बीसेट विद होता है ग्रस्त होना किसी भी डिसीज से, है ना। बार्गेन विद, बार्गेन विद किससे करते हो आप, शॉप, शॉपकीपर से करते हो। बैंड डाउन लग जाना किसी प्रोजेक्ट में, किसी काम में। और बिलीव इन किसी चीज में विश्वास होना, ठीक है। यहाँ तक बात समझ में आई। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज के सरप्राइज पर बढ़ते हैं। मैंने आपको क्या सरप्राइज दिया था, क्या सरप्राइज लेकर आया हूँ, जी हाँ, आज से हम चालू करने वाले हैं हिंदू न्यूज़पेपर Vocabulary टेस्ट, जिसमें एक बच्चे ने मुझसे बोला था, शायद मैं उनका नाम अभी लूंगा, और उन्होंने बोला था कि सर आप ऐसा कीजिए करिए। हाँ, प्राची चौहान, प्राची चौहान ने मुझसे बोला कि सर आप कुछ वर्ड जो है वो घर के लिए दे दीजिए करिए ताकि हमारा अच्छे से रिवीजन हो जाए और हमारे अंदर एक कॉम्पिटिशन वाला जो है ना वो क्रिएट, क्रिएटिव चीज हमारे सामने नजर आए। देखो मैं आपको क्या है बहुत आगे ले जाऊंगा, बस आपको साथ देना है। अब इस बच्ची ने बोला जो बच्चा जो बोलेगा, मैं अगर उसकी चीज बढ़िया होगी, बढ़िया आइडिया होगा, बढ़िया कॉन्सेप्ट होगा, मैं डेफिनेटली आपकी एक एक बात मानूंगा। तो आपको इस बच्ची ने बोला और मैं आपके सामने लेकर के आ गया। अब जब ये देखेगी तो वो बहुत खुश होगी, ठीक है। तो आपको क्या काम करना है, इनका आइडिया था कि सर आप कुछ वर्ड्स दिया करिए घर से और हम क्या है उसका आंसर टाइप करके आपको बताया करेंगे। तो आपके सामने फाइव वर्ड्स हैं, ये आपका होमवर्क है, आपको इसका मीनिंग लिखना है। आप उनको रूट वर्ड्स को लिखे ना लिखें, प्रीपोजिशन को लिखे ना लिखें, लेकिन इन पांच, पांचों वर्ड का मीनिंग जरूर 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 टाइप कीजिए कमेंट बॉक्स में। जरूर बताइए कि आपको क्लास कैसी लगी है और इन ये जरूर बताइएगा कि इनके आंसर्स क्या हैं। फिर जब आप इसका आंसर बता देंगे तो कल वाली क्लास में मैं इनका आंसर बताऊंगा आपको और फिर पांच वर्ड और दे दूंगा। तो इससे हम वन मंथ में एक एक्स्ट्रा डेढ़ सौ वर्ड कवर कर लेंगे, है ना, जो आपकी प्रीपोजिशन में, सॉरी आपकी वोकेबलरी में चार चांद लगा देंगे, है ना। तो मैं बस ये देखना चाहता हूँ कि क्लास ओवर होने के बाद कौन सा बच्चा है जो पहले टाइप करेगा, सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, और मैं कल सबकी रैंक बताऊंगा कौन फर्स्ट आया, कौन सेकंड आया, कौन थर्ड आया, ठीक है। बस अपनी क्लास को ओवर करते हैं आपसे विदा लेता हूँ। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए। जितने बच्चे वीडियो देखा करें सबके सब लाइक करके ज़रूर बताया करिए। जब वो क्लास अटेंड करते हैं इतनी मेहनत लगती है तो बच्चा आपका भी लाइक करने का हक बनता है। अच्छा, बस एक बात और कहना चाहूँगा कि जो जो बच्चों ने अपना फीडबैक दिया उनका नाम लेना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मैंने उनसे प्रॉमिस किया था। क्या अजीत यादव जी ने बहुत अच्छा फीडबैक दिया, वो बहुत खुश हुए हैं क्लास से। मनीष मंडवाल जी भी, रजा सुल्तान तो ऑलवेज हमेशा रहती ही हैं। प्राची चौहान की रिक्वेस्ट को मान लिया गया है। जासिम शेख, पुरुषोत्तम कुमार, राहुल राज, अभिषेक नायक, नीरज चौरसिया और तेजस्वी जादून, अंशु जादौन, है ना, मुकेश कुमार, सब बच्चे क्लास को अटेंड कर रहे हैं, ठीक है। इसके साथ साथ और, अ, प्राची चौहान ने सारे आंसर टाइप किए हैं। दोबारा सचिन यादव जी भी बिल्कुल हमेशा फीडबैक करते हैं। रजिया सुल्तान ने बहुत अच्छा फीडबैक किया है दोबारा से। शिवांगी चौहान, अ, ये नाम कैसा है, चलिए इनका भी, इनका भी फीडबैक आया है। अ, अफरोज़ अंसारी, प्रवीण सिंह, निधि राजपूत, ठीक है, ये सब बच्चे हैं, है ना। अफरोज़, अभिलाषा, देखो सब बच्चे कमेंट टाइप करके बता रहे हैं, सबका नाम लिया है। साथ साथ अभिषेक नायक और रह गए थे, सबके मैंने नाम टाइप करके बता दिए। तो आज जो कमेंट बॉक्स में फर्स्ट सेकंड थर्ड रैंक लाएगा, मैं उनका कल जरूर उनका आंसर लूंगा, नाम जरूर लूंगा। तो बच्चों चलिए अपनी क्लास को विदा लेते हैं, बहुत टाइम हो गया है, आप प्रिपेयर कीजिए, हमेशा कल मिलते हैं, ठीक है, बाय बाय, तब तक अपना ख्याल रखिए।